आप सबको नमस्कार, जयभीम दोस्तों, कैसे हो? मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप देखेंगे कि पापड़ की चटनी हम लोग कैसे बनाते हैं। ये जो गे पापड़ है ना, ये गेहूं के आटे के पापड़ बने हुए हैं और बहुत खट्टे होते हैं और इसलिए ना इसकी चटनी बहुत अच्छी और बहुत स्वादिष्ट लगती है। कभी अगर हमें अगर जल्दी में अगर कहीं जाना है और हमें पापड़ की अगर चटनी बनाना है तो अगर हम लोग सूखे पापड़ की ही अगर चटनी बनाना है और बारीक अगर करते हैं तो इसमें थोड़ा टाइम लग जाता है। इसलिए हमें अगर जल्दी में अगर बनाना है तो हमें ना इसको दस मिनट के लिए पानी में छोड़ देना है और पानी में छोड़ देने के बाद में ये बहुत सॉफ्ट हो जाएंगे और सॉफ्ट होने के बाद में ना जब हम लोग इसको बारीक करेंगे ना तो बहुत जल्दी बारीक हो जाते हैं और बारीक करने के बाद में हम लोग फिर इसकी पापड़ की चटनी बहुत आसानी से और बहुत अच्छे से बना सकते हैं, क्योंकि ये ना पापड़ की चटनी मतलब बहुत घंटे तक रह सकती है, जल्दी ख़राब नहीं होती है। तो इसलिए हमें आज कहीं जाना था तो इसलिए मैंने सोचा चलो आज मैं पापड़ की ही चटनी बना लेती हूँ। तो आज मैं पापड़ की ही चटनी बनाना बता रही हूँ आप लोगों को। तो ये देखो हमारे पूरे पापड़ बारीक हो चुके हैं और बारीक होने के बाद में अब मैं बनाने जा रही हूँ चटनी। दोस्तों आप आपको भी बहुत अच्छा लगेगा बनाना और बहुत जल्दी आसानी से बहुत जल्दी भी बन जाती है और खाने में भी बहुत टेस्ट लगती है। तो ये तेल डालने के बाद में हमने जीरा वगैरह डाल दिया है और मिर्ची और, और प्याज वगैरह हम लोगों ने काट लिए थे साथ में ही। तो बस वो मिर्ची प्याज और बहुत सिंपल रेसिपी है इसकी वाली, तो इसलिए क्या है इसमें ज़्यादा समय भी नहीं लगता है, बहुत जल्दी तैयार हो जाती है ये वाली चटनी। तो हम लोगों ने जैसे ये जीरा और प्याज वगैरह डाल दिया और मिर्ची वगैरह सब इकट्ठे हमने डाल दिया है। उसके बाद में हम लोग थोड़ा सा नमक डाल देंगे और नमक इसमें ना बहुत कम डालना रहता है, क्योंकि पापड़ के साथ में ना जैसे हम लोग जब पापड़ बनाते हैं तो पापड़ में नमक तो डालते ही है, इसलिए इसमें थोड़ा नमक कम ही डालना रहता है। तो कम हम लोग थोड़ा नमक डालेंगे। अगर जैसे हम लोग प्याज वगैरह और पा, पापड़ की जो क्वांटिटी देखते हैं और उसके हिसाब से अगर नमक डालेंगे ना तो नमक फिर ज़्यादा हो जाता है, तो इसलिए थोड़ा कम ही डालना है हमें नमक। तो ये हमने नमक वगैरह हल्दी वगैरह ये सारी चीज़ें हमने डाल दी है और डालने के बाद में ना पूरे प्याज अच्छे लाल हो जाएंगे। लाल होने के बाद में ना फिर हम लोगों ने जो पापड़ बारीक किए हैं इसको हम लोग अगर डाल देंगे तो डालने के बाद में ना बहुत अच्छे एकदम सॉफ्ट और इतनी अच्छी और मसालेदार इतनी टेस्टी सब्जी ल, चटनी लगती है ना दोस्तों कि अब अगर आप देखोगे ना और खाओगे ना तो मुंह में जैसे लार टपकने लगेगी, इस प्रकार की ये चटनी लगती है। तो दोस्तों एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना इस चटनी को। और अगर ये चटनी अगर आपको बनाने में अच्छी लगी हो और खाने में भी अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। तो ये हमारी पूरी चटनी रेडी हो चुकी है और धनिया वगैरह भी हमारा डल चुका है। और देखो दोस्तों, धनिया डालने के बाद में हमारी चटनी कितनी अच्छी लग रही है कि आ रहा है ना मुंह में पानी, देखकर ही मुंह में पानी आ जा रहा है। तो दोस्तों आज की ये मेरी Chatni Recipe कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.